बीजेपी पर ईडी और सीबीआई के सियासी इस्तेमाल का आरोप लंबे वक्त से लग रहा है। विपक्ष का कहना है कि उस वक्त नेताओं के खिलाफ हथियार के तौर पर जांच एजेंसियों का इस्तेमाल बीजेपी करती है। चुनावी मौसम में ऐसे आरोप और बढ़ गए हैं और इसी कड़ी में Modi Sarkar की तानाशाही पर कांग्रेस सांसद Shashi Tharoor के बयान ने हलचल मचा दी है। क्या कहा है थरूर ने, जानने के लिए देखिए ये रिपोर्ट।
लोकसभा चुनाव दस्तक दे रहा है और इसी के साथ ही सियासत भी तेज हो गई है। सभी पार्टियों ने जीतने के लिए अपनी कमर कस ली है। चुनावी गहमा गहमी में कांग्रेस सांसद Shashi Tharoor ने एक ऐसा बयान दे दिया है, जिसके बाद काफी शोर मच गया है। पीएम मोदी पर तानाशाही का आरोप लगाते हुए थरूर ने केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधा है। इन दिनों जयपुर में हो रहे साहित्य उत्सव में कांग्रेस सांसद Shashi Tharoor ने शिरकत की है। इस दौरान उन्होंने ईडी, सीबीआई जैसी केंद्रीय एजेंसियों की कार्रवाई पर बात करते हुए भाजपा सरकार पर तीखा हमला बोला है। देश में केंद्रीय एजेंसियों और स्वतंत्र संस्थानों की स्थिति के बारे में चिंता व्यक्त करते हुए इसे चुनावी तानाशाही बताया है। उन्होंने भाजपा पर राजनीतिक विरोधियों को निशाना बनाने के लिए केंद्रीय एजेंसियों का दुरुपयोग करने का भी आरोप लगाया है। थरूर ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर भी निशाना साधा है और कहा है कि भारतीय राजनीतिक परिदृश्य व्यक्ति केंद्रित हो गया है और पिछले दस वर्षों से देश ने केवल मैं और सिर्फ मैं ही सुना है। स्वीडन की एक एजेंसी वीडेम का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि इसके रिपोर्ट के अनुसार भारत में लोकतांत्रिक तौर पर हम अपना नेता चुनते हैं, लेकिन उसके बाद वही नेता हमारे साथ तानाशाह की तरह व्यवहार करने लग जाता है। हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए थरूर ने कहा कि भाजपा जिन्हें अपना राजनीतिक प्रतिद्वंदी मानती है, उनके साथ ही ऐसा करती है। इसके साथ ही Modi Sarkar पर आरोप लगाते हुए उन्होंने कहा कि अब हम ये देख रहे हैं कि सरकार उन संस्थानों का भी बेशर्मी से दुरुपयोग कर रही है जिन्हें स्वतंत्र माना जाता था, जैसे ईडी और सीबीआई, जो गलत काम करने वालों पर कार्रवाई करने के लिए बने थे। dblive ki report.